हेलो फ्रेंड्स तो हम परफॉर्म कर दे वाले हैं प्राक्टिकल नमबर 10 पैंग्राम तो हमें एक सेंटेंस लेना है और उसमें चेक करना है कि उसमें सारी जो इंग्लिश के अलफबेट से वो हमने यूज किया हैं कि नहीं तो हम ओपन कर देते हैं पैदन नोटबुक और इसमें हम लिखेंगे इंपोर्ट स्ट्रिंग फिर हम एक फंक्शन लेंगे डैफ इस पैंग्राम सेंंटेंस तो इसमें हम सेंटेंस ऐकसेप्ट करेंगे और फिर हम एक लेंगीये यह हमारा फंक्शन होगया string.sky lowercase और इसको हम lowercase में convert करेंगे और फिर हम लिखेंगे return set sentence.lowercase greater than equal to alphabet तो यह जो alphabet है यह सारे अगर इसमें present है तो हमारा true आएगा otherwise आजाएगा false अब हम लेते हैं sentence one the quick brown fox jumps over the lazy dog तो यह जो sentence है इसमें हमारे सारे English के alphabet आते है तो यहाँ पर हम लिखेंगे print is pangram sentence one तो इसका output हो जाएगा true क्योंकि इसमें सारे alphabets आते हैं अब हम दूसरा sentence लेते है sentence two this sentence is not a pangram तो यहाँ पर जब हम check करेंगे print is pangram sentence two तो इसका output आजाएगा false तो फटाफट से हम इस program को run कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पर आपको यह program को run करना है जैसे आप इसको run करेंगे तो first का output हो जाएगा true क्योंकि इसमें सारे English के alphabets के characters आते हैं और second का हो जाएगा false तो I hope this practical was interesting thank you